अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। तो आज हम यहाँ पर देखेंगे कि फ्रिज में रखा हुआ गोश्त जो है सो डिफ्रोस्ट कैसे करें। और बहुत ही वक्त लग जाता है जब भी हम फ्रीज़र से गोश्त निकालते हैं कुछ बनाने के लिए, तो तीन से चार घंटे लग जाते हैं इसको डिफ्रोस्ट होने में। तो हम यहाँ पर आधे घंटे के अंदर ही गोश्त को बिल्कुल अलग अलग कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कि हमें गोश्त को डिफ्रोस्ट कैसे करना है। तो सबसे किसी बर्तन में पानी ले लीजिए और इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच के करीब नमक, और नमक को पानी में अच्छी तरीके से घोल लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इस नमक की वजह से जो है गोश्त बिल्कुल अलग अलग हो जाएगा। तो ये देखिए नमक जो है पानी में अच्छी तरीके से डिज़ोल्व हो चुका है, घुल चुका है। तो यहाँ पर हमने फ्रिज से गोश्त निकाला है अभी अभी। ये देखिए इसमें बर्फ़ जमी हुई है, बिल्कुल ये बहुत ही हार्ड है। और इसको हम पानी में डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से पलट लेंगे ताकि जो सारा नमक का पानी है वो सारे गोश्त पर अच्छी तरीके से लग जाए। और इसमें हम डुबाकर इसको आधे घंटे के लिए ढक कर छोड़ देंगे। और आप आधे घंटे बाद देखेंगे कि एक एक गोश्त जो है वो बिल्कुल अलग हो चुका है। तो चलिए ढक्कन लगाकर इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं। तो आधे घंटे हो चुके हैं, तो इसको अब दे आप आप देख सकते हैं, ये देखिए गोश्त जो है बिल्कुल अलग अलग हो जा रहे हैं आधे घंटे में ही। और उससे पहले ही आप इसको ऐसे करेंगे तो आधे घंटे से पहले ही ये सारे गोश्त जो है वो अलग अलग हो जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे और बर्फ़ बिल्कुल भी नहीं इसमें रहेगा। तो इस तरीके से आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये ट्रिक्स आपको कैसी लगी, ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।